तो आज हम बॉलोड के आने वाली रीमेक्स फिल्मों के बार बात कने वाले हैं जो कि साउथ फिल्मों के रीमेक होने वाली है मुझे लग रहा था कि अब से बॉलोड में रीमेक फिल्में नहीं आने वाली है लेकिन भाई साहब बॉलिवुड कुछ एक्स्ट्रा ओडिनरी सांदर फिल्मों की रीमेक ला रहा है इस साल में कुछ ऐसी मोविज आने वाली है जो कि सभी को लग रहा है कि ओरिजिनल होने वाली है लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं है तो चलिए देखते हैं लाइक का बटन और सब्सक्राइब का बटन दमा दीजिए नमबो वन पे सरफिरा अक्षय कुमार की सरफिरा फिल्म 12 जुलाई को थियर्टर असमरलिस होगी ये फिल्म किस फिल्म के ओफिशल रिमेक है ये आप सभी को पता है लेकिन कुछ बहुत ही इंपोर्टेंट चीजे आपको नहीं पता है सरफिरा फिल्म के में लेड में अक्षय कुमार, रादिका मदन, परिस रावल दिखाई देंगे जो कि ओरिजनल वाली रोल को फिट से इस फिल्म के अंदर प्ले करेंगे फिल्म में सूपर स्टार सूरिया का स्पेशल कैम्यो होगा वहीं ओरिजनल फिल्म के डेरेक्टर सुधा कुंगारा इस फिल्म को डेरेक करी है ये फिल्म नेशनल अवार्ड वीनिंग फिल्म सूरा रेपोटरू का हिंदी रिमेक है जो कि हिंदी के अंदर उडान नाम से आई थी सूरिया ने अपने केरेक्टर मारा को बहुती रियल इंपेक्टफुल तरीके से प्ले किये थे इन्ही का रोल खिलाडी अक्षकुमार प्ले करने वाले हैं इंटरस्टिंग बात ये है कि ओरिजिनल मोवी OTT प्लैटफॉर्म Amazon Prime वीडियो पर लिस होई थी वहीं ये फिल्म थियर्टर में दस्तक देने वाली है 12 जुलाई को तो आप लोग इस फिल्म के लिए एकसाइटेड हो या नहीं सपोर्ट करने वाले हो कि नहीं इस फिल्म को लिख कर आप सभी को बताना है नमबर टू पर है बेबी जॉन ये फिल्म 2024 की सबसे बड़ी एक्षन एंटिटेनर फिल्मोने वाली है जिस फिल्म के एकसन को जेमस बोन से लेकर जवान और विक्रम जैसी मोवी के एकसन डिजाइन करने वाले एकसन डिरेक्टर्स ने डिजाइन करा है जी हाँ ये फिल्म वरुन दवन की करियर की सबसे बड़ी फिल्म है जिस फिल्म में वरुन दवन पहली बार एक पुलिस वाले का रोल प्ले करेंगे फिल्म को जवान का डिरेक्टर एटली प्रोड्यूस के साथ प्रेजेंट कर रहा है ये फिल्म एटली की खुद की फिल्म थैरी की ओफिशल रीमेक होगी जिस फिल्म में थलपती विजय ने लीड रोल प्ले किया था ये फिल्म में को नेस्ट पुलिस ऑफिसर की कहानी है जो अपनी बेटी की सेफटी के लिए अपनी असली आइडेंटिटी पहचान को छुपाता है ये फिल्म विजय की फैंस के लिए एक ट्रीट था फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सूपर डूपर हिट रही थी ये विजय और डिरेक्टर एटली का फर्स्ट कोलिबरेशन था इसके बाद इन्होंने विजय के साथ मरसल और बिगिल जैसी ब्लॉक्बोस्टर हिट फिल्म करी थी एटली जवान जैसे मेगा ब्लॉक बोस्टर फिल्म देने के बाद इस फिल्म को खुद रिमे कर रहे हैं तो मुझे यकीन है ये फिल्म अच्छी बन कर आएगी तो क्या लगता है आप सभी को ये फिल्म भी थेरी की तरह बॉक्स ओफिस पर धूम मचा पाएगी आप सभी को यस और नो करके बताना है बेबी जॉन अपडेट के मुताबिक जुलाई 2024 को आ सकती है नमबर त्री पहें कपकपी 2024 की सबसे बैंगर और एंटिटेनिंग मोवी आवेसम आप सभी ने देखी लियोगी ये फिल्म आजकल सोसल मेडिया पर धमा का कर रही है इसी फिल्म के डिरेक्टर जेतु मादवन की पहली मोवी रोमान्चम का हिंदी रीमेक आने वाला है कपकपी नाम से रोमान्चम फिल्म को आप मल्यालम सिनमा की बैस्ट होरो कॉमेडी फिल्म कह सकते हो ये फिल्म 2 करोड के छोटे बजट पर बनने के बाद 17 करोड का तगड़ा बॉक्स ओफस कलेक्शन करके एक ब्लॉक बॉस्टर हिट रही थी कंचना जैसी बेहद फेमस होरो कॉमडी फिल्म को रिमेक करने के बाद अब लॉड तुसार कपूर इस फिल्म को रिमेक कर रहे हैं तो क्या आप सबने रोमान चम देख रखी है आप सबको बताना है फिल्म बहुत अच्छी है प्लीज देख लो कब कभी फिल्म इसे साल थियेटर असमरलिस होगी नमबो फूर पे हैं देवा साइद कपूर की देवा नाम के एक फिल्म आने वाली है जिसकी फिल्मे लेडर पूजा हेगड है डिरेक्टर मल्यालम डिरेक्टर रोसन एंड्रियूज है काफियों को लग रहा होगा कि ये एक ओरिजिनल फिल्म रहने वाली है लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है ये फिल्म 2013 में रिलिज होई मल्यालम फिल्म बुंबई पुलिस की रिमेक होगी इस फिल्म के मैंड ब्लोइंग ट्विस्ट ने उस समय ओडियन्स के होस उड़ा दिये थे ओडियन्स लिटरली शॉक हो गई थी इस इन्वेस्टिगेट्व त्रिलर फिल्म में पृतुरा सुकुमारन लीड रोल पे किये थे फिल्म में एक पुलिस ओफिसर एंटनी मोसस की कहानी है जो कि अपने फ्रेंड एसेपी अरियन जॉन जेकब की मडर मिस्ट्री को सॉल्फ करने की कोसिस करता है इस फिल्म का कॉंसेप्ट सच में बलडी ब्रिलियन्ट है फाइनल ट्विस्ट आपको शॉक में डाल देगा इस फिल्म का ट्विस्ट आज के वक्त काम नहीं करने वाला है क्योंकि ऐसा सेम ट्विस्ट बहुत सारी मोविज में रीपीट किया जा चुका है कबीट सीम और जर्ट सी के बाद साहित कपूर की एक और रीमेक फिल्म आ रही है तो आप सब एकसाइटेड हो या नहीं इस फिल्म के लिए आप सभी को लिख कर बताना है देवा फिल्म 11 अक्टूबर को आने वाली है नमबर फाइब पर है धड़क टू देड़क टू फिल्म के अनॉंस्मेंट हाली में होई है देड़क फिल्म 2018 में आई थी वो फिल्म मराटी सिनमा की all time blockbuster फिल्म सेराट की रीमेक थी इंट्रस्टिंग बात यह है कि ये रीमेक फिल्म ओरिजिनल फिल्म से थोड़ा जादे का कलेक्शन की थी देड़क टू फिल्म कोई मराटी ने बलकी तमल सिनमा के क्लासिक फिल्म परियरूम पेरूमल का रीमेक होने वाली है इस फिल्म को मैंने फिर से री विजिट किया देड़क टू के अनॉंस्मेंट होने के बाद मैं यकिन के साथ कह सकता हूँ कि इस फ़ल्म का रीमेक करना बहुत जादा मुस्किल है मैं धड़क्टू के मेकर्स को यही सज़ेस्ट करूँगा कि प्लीज से इस फ़ल्म का रीमेक उपर उपर से मत करना बहुत जादा ब्यूटिफॉल और हाट टेचिंग फिल्म है फिल्म में कुछ ऐसे दर्दनाक सीन है जिससे देखकर आपको गुस्ता आएगा आपका खुन खौल उठेगा इस फिल्म का रीमेक पूरे सिद्धत के साथ किया जाना चीए धड़क टू फिल्म के में लेड में सिद्धान चद्रोएदी और त्रिप्ति डिमरी लीडोस में निखाए देंगी जो कि काथिर और ब्यूटिफुल अनंदी का रोल प्ले करेंगी ये फिल्म 29 नौमर को थियर्टर समें रिलिज होगी नंबर 6 पर है मिसेज सानय मलोतरा की ये अपकमिंग फिल्म क्रिटिकल अकलेम मलयालम फिल्म दे ग्रेट इंडियन केचन का ओफिशल रिमेक होगी जिस फिल्म में हमें एक सिंपल स्टोरी देखने को मिली थी एक हाउस वाइफ की फिल्म का टीजर आउट हो चुका है जो कि देखने में काफी अच्छा लग रहा है ये फिल्म इस साल ओटीटी प्लैटफोर्म पर आने वाली है तो उसके रूल्स फॉलो करने बाड़े है नंबर 6 पर सोरिया सनी दवल की सोरिया नाम की एक फिल्म आने वाली है इस इन्वेस्टिगेटिव सस्पेंस त्रिलर फिल्म म ये एक रिटायर पुलिस ओफिसर का रोल प्ले करेंगे जो कि अपने कमाल के इन्वेस्टिगेशन स्किल्स के लिए जाना जाता है जो कि एक कॉंपलेक्स मडर मिस्ट्री को सॉल्फ करता है फिल्म को मल्यालम डेरेक्टर एम पदमा कुमार डेरे कर रहा है ये फिल्म 2080 में आई मस्ट वाच फिल्म जोसफ का इंदी रेमेक होगी जो कि अपनी ग्रेपिंग कहानी स्ट्रॉंग पोफॉर्मेंसेज इमोशनल दैप्त स्ट्रॉंग सोसल मैसेज के लिए जानी जाती है फिल्म के अंदर एक काफी सॉकिंग ट्विस्ट है जो कि आपका दिमाग गुमा जो सफ उन मल्यालम फिल्मों में से हैं जिसका बहुत सारा रेमेक अल्लेडी बन चुका है सूरिया फिल्म के सूर्टिंग पूरी कंपलेट हो चुकी है ये फिल्म इस साल थियेटर अस्मरलिस होगी नमबर एट पर है एक अंटाइटल फिल्म ये फिल्म में आमिर खान की बेटे जुनेत खान और स्री देवी जी की छुटकी बेटी खुसी कपोर दिखाई देने वाली है ये फिल्म तमिल सनमा की ब्लॉक बॉस्टर रोमेंटिक कॉमेडी फिल्म लव टूडे का रिमेक रहन तो आप लोग कौन सी रिमेक फिल्मों का वेट कर रहे हो आप लोग लिक कर बता सकते हो इसमें से कौन सी रिमेक फिल्म हिट का वर्डिक्ट ले कर जाने वाली है आपके एसाब से ये भी आप सभी लिक कर बता सकते हैं वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए सब्स्राइ कीजिए, सुक्रियाँ